The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live Tv और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। दिल्ली में जंतर मंतर पर पहलवानों के प्रदर्शन से अभी बीजेपी निपटी भी नहीं थी कि अब मणिपुर के एथलीट भी बीजेपी को चेतावनी दे रहे हैं। एक तरफ तो महिला पहलवानों ने बीजेपी की नींद उड़ा रखी है और दूसरी तरफ अब मणिपुर के एथलीट भी बीजेपी को आईना दिखा रहे हैं। मणिपुर के तेरह शीर्ष खिलाड़ियों ने बीजेपी को चेतावनी दी है कि हम अपना मेडल और अपने पुरस्कार जो हैं वो वापस लौटा देंगे। पूरा मामला आपको बताएँगे कि क्यों आखिरकार मणिपुर के खिलाड़ी जो हैं वो मोदी सरकार को इस तरह की चेतावनी दे रहे हैं और अपने मेडल वापस करने के लिए कह रहे हैं। सबसे पहले तो आप अपनी स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे हैं, सूर्य प्रताप सिंह आईएएस रिटायर हैं ये, इन्होंने ट्वीट किया है और लिखा है, ये हो क्या रहा है देश में, अब मणिपुर के तेरह एथलीट अपने मेडल वापस करने की चेतावनी दे रहे हैं। प्रसिद्ध मुक्केबाज सरिता देवी और ओलंपियन मीराबाई चनू सहित तेरह एथलीटों ने मणिपुर में हिंसा नहीं रुकी तो अपने सारे पदक वापस करने की धमकी दी है। आगे उन्होंने लिखा है कि सर जी कुछ करो, रैलियां बाद में कर लेना। तो जब कर्नाटक में ये रैलियां कर रहे थे तब मणिपुर हिंसा की आंख में जल रहा था और अब एथलीटों ने उसी को लेकर बीजेपी सरकार को चेतावनी दी है कि मणिपुर में अगर आप शांति बहाल नहीं करते हैं तो हम अपने मेडल जो हैं वो आपको वापस सौंप देंगे और ऐसा करना बेहद ही शर्मनाक होगा। पूरे मामले पर द हिंदू की खबर आपको दिखा रहे हैं, कुछ जानकारी इसमें दी गई है। तमाम एथलीटों ने क्या कहा है और उन तेरह एथलीटों में किन किन के नाम शामिल हैं ये भी आपको बताते हैं। खबर देखिए, हेडलाइन देखिए, हेडलाइन में लिखा है कि मणिपुर के खिलाड़ियों ने जल्द शांति बहाल नहीं होने पर पदक लौटाने का संकल्प लिया है। ओलंपिक पदक विजेता मीराबाई चानू और भारोत्तोलक कुंजारानी देवी ने 11 अन्य एथलीटों के साथ गृह मंत्री अमित शाह को एक ज्ञापन भी सौंपा है, साइन करके कुकी चरमपंथी समूहों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। तो आप देख सकते हैं कि मणिपुर लगातार हिंसा की आंख में जल रहा है और हिंसा की आग जो है वो तबाही का एक नया रूप मणिपुर में ले रही है। लोगों की जान जा रही है, जान माल का नुकसान हो रहा है, घरों में आग लग, लोगों की जान जा रही है, जान माल का नुकसान हो रहा है, घरों में आग लगाई जा रही है और इसी के साथ जो ज़रूरी सुविधाएं हैं, जो बुनियादी बुनियादी सुविधाएं हैं मणिपुर में, दवाई, दूध, मेडिकल जैसी चीज़ें जो हैं वो इतनी महंगी हो गई है कि आम आदमी की पहुंच से बाहर बाहर हो रही हैं। तो मणिपुर में हालात जो हैं वो बद से बदतर हो रहे हैं। हालांकि देर सवेर ही सही, लेकिन गृह मंत्री अमित शाह ने वहां पर दौरा किया, लेकिन उनके दौरे के बाद भी एथलीटों ने उन्हें चेतावनी दे दी है, खिलाड़ियों ने उन्हें चेतावनी दी है कि अगर शांति बहाल नहीं होती है तो हम अपने मेडल, अपने पुरस्कार जो हैं वो आपको वापस कर देंगे। इसी के साथ यहाँ पर खबर में आगे लिखा है, मणिपुर के तेरह शीर्ष खिलाड़ियों ने धमकी दी है कि अगर राज्य में जल्द ही शांति बहाल नहीं हुई तो वो अपने पदक और पुरस्कार वापस लौटा देंगे। मंगलवार को इम्फाल में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को सौंपे गए ज्ञापन में एथलीटों ने हिंसा के लिए जिम्मेदार चरमपंथी समूहों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग भी की है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एथलीटों में गुस्सा जो है वो साफ-साफ देखा जा रहा है। लगातार लोग केंद्रीय नेतृत्व से और प्रधानमंत्री मोदी से मणिपुर के हालातों को ठीक करने के लिए लगातार उन्हें दखल देने के लिए, लगातार उनसे मदद मांगने के लिए पत्र लिख रहे हैं, चिट्ठियां लिख रहे हैं, लगातार कह रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मणिपुर में हिंसा जो है वो लगातार चरम पर है। और इसी के साथ अब एथलीटों का गुस्सा जो है वो भी बीजेपी सरकार पर यहां पर फूटता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे लिखा है, ज्ञापन पर साइन करने वालों में ओलंपिक पदक विजेता मीराबाई चानू, भरोत्तोलक कुंजरानी देवी, भारतीय महिला फुटबॉल टीम की पूर्व कप्तान ओइनम बेमबेम देवी, मुक्केबाज एल सरिता देवी, ओलंपियन जुडोका लिक माबस सुशीला देवी और मुक्केबाज एल इबोमचा सिंह शामिल है। तो ये उन लोगों के नाम हैं जिन्होंने मोदी सरकार को ज्ञापन दिया है, अल्टीमेटम दिया है, जिसमें कहा है कि अगर आप शांति बहाल कर नहीं कर पा रहे हैं तो हम अपने पदक, अपने पुरस्कार जो है वो आपको वापस लौटा देंगे। इसी के साथ उग्रवादियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग भी की गई है। यहाँ पर जो तेरह एथलीट हैं जिन्होंने ज्ञापन सौंपा है, उन्होंने कहा है कि जो चरमपंथी समूह लगातार इसे भड़का रहे हैं, लगातार इसे हवा दे रहे हैं इस हिंसा को, उन पर कार्रवाई भी होनी चाहिए। आगे लिखा है, कुकी चरमपंथी समूहों के साथ संचालन निलंबन समझौते को रद्द करने की मांग करते हुए खिलाड़ियों ने खिलाड़ियों ने कहा कि केंद्रीय सुरक्षा बलों की बड़ी कंपनियों की तैनाती के बावजूद ये संगठन मणिपुर की अखंडता को चुनौती दे रहे हैं, लोगों की हत्या कर रहे हैं और घर जला रहे हैं। उन्होंने कहा कि अर्धसैनिक बल कुकी आतंकवादियों को निर्दोष नागरिकों पर हमला करने से रोकने के लिए अनिच्छुक हो सकते हैं। आगे कहा है, मणिपुर को विघटित करने की मांग को अस्वीकार कराने और अवैध प्रवासियों को उनके संबंधित निर्वासन दोनों की मांग करते हुए ज्ञापन में कहा गया है। ये उल्लेख करना उचित है कि अगर केंद्र जल्द ही मणिपुर में शांति बहाल करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करने में विफल रहता है तो हम अपने पुरस्कार वापस कर देंगे। आपको बता दें कि इससे पहले भी मणिपुर में एक संगठन जो है वो राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग कर चुका है। मणिपुर का एक संगठन है जिन्होंने साफ-साफ कहा कि यहाँ पर बीजेपी सरकार जो है राज्य में हिंसा रोकने में नाकामयाब साबित हो गई है। ना ही राज्य में हिंसा रोकने के लिए कोई जरूरी कदम उठाए और ना ही अंतरजातीय संवाद किया गया, जो कि राज्य सरकार की तरफ से बहुत पहले ही कर देना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई भी संवाद नहीं किया गया, जिसके मद्देनजर राष्ट्रपति शासन लागू करना आवश्यक हो जाता है और राष्ट्रपति शासन जो है वो लागू होना चाहिए। और अब लगातार जो है वो मणिपुर में हिंसा की खबरें आ रही हैं और उसे लेकर लोगों का गुस्सा, यहाँ तक कि एथलीट्स जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो संगठन है, उनका गुस्सा भी बीजेपी सरकार पर फूटता हुआ नजर आ रहा है। एक अन्य बयान में काबुई मदर्स एसोसिएशन ने मणिपुर में अशांति के लिए दो समुदाय के बीच गलतफहमी को जिम्मेदार ठहराया है।
गलतफहमियों के कारण स्थिति काफी हद तक तेज हो गई है। नगा संगठन की महासचिव रंजीता गोलमेई ने कहा, हम सभी समुदाय अनादिकाल से मणिपुर में शांतिपूर्ण और प्रेम पूर्वक एक साथ रहते आ रहे हैं, भले ही हम नगा, मैतई, पंगल, काबू या कुकी या अन्य समुदाय से हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह से राज्य में जल्द से जल्द सामान्य स्थिति वापस लाने की अपील करते हुए उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय राजमार्गों की रुकावट के कारण आवश्यक वस्तुएं या तो अनुपलब्ध हैं या फिर बहुत महंगी है। काबुई निकाय ने इस बात पर भी जोर दिया कि अशांति को ईसाइयों और गैर ईसाइयों के बीच एक मुद्दे के रूप में पेश नहीं किया जाना चाहिए। तो मणिपुर में बीजेपी सरकार की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। मणिपुर में लोगों में गुस्सा इतना है कि बीजेपी नेताओं को भी नहीं बख्शा जा रहा है। बीजेपी नेताओं के ऊपर भी लगातार हमले हो रहे हैं और आम जन को भी नुकसान पहुंचा रहा है। इस हिंसा में कई लोगों की मौत हो चुकी है, कई लोग घायल हैं और कई हजार लोग जो हैं उन्हें वहां से हटा दिया गया है। लेकिन सवाल यह है कि राज्य सरकार इसे रोकने में नाकामयाब साबित क्यों हो रही है? वहां पर बीजेपी की सरकार है, बीजेपी का प्रशासन है और ऐसे में इतने दिनों से हो रही हिंसा को रोकने में बीजेपी नाकामयाब कैसे साबित हो रही है? और इसी के साथ वहां के लोगों का गुस्सा भी अब बीजेपी और उनके तमाम मंत्री, यहां तक कि नरेंद्र मोदी पर जो है वो फूट रहा है, क्योंकि चुनावों के लिए जब वोट मांगने आते हैं तब मोदी से लेकर पार्षद तक जो है वहां पर स्टार प्रचारक बनकर के जाते हैं। और अब जब मणिपुर के लोगों को उनकी जरूरत है, उनके दखल की जरूरत है, तो वहां से उन्होंने जो है अपना किनारा कर लिया है और मणिपुर लगातार हिंसा की आग में जल रहा है। आप इस खबर को लेकर जिस तरीके से मणिपुर के तेरह बड़े एथलीट, बड़े खिलाड़ियों ने मोदी सरकार को चेतावनी जारी की है कि अगर आप शांति बहाल नहीं करते हैं तो हम अपने पुरस्कार, अपने मेडल, अपने पदक जो हैं वो आपको वापस कर देंगे। आप उनकी इस चेतावनी को लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The live TV, सच सबसे आगे।